नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर उपस्थित हूं आपके समक्ष बकरी पालन की एक शानदार जानकारी के साथ। और दोस्त, बकरी पालन एक जीविका का बेहतर स्रोत है कहा जाता है और है भी। जो व्यक्ति सही दिशा में सही तरीके से अगर बकरी पालन के व्यवसाय को करे तो जीविका का काफ़ी बढ़िया स्रोत आ जाता है। अपवाद में कुछ एक ऐसे फार्मर है जो इसमें अच्छी खासी कमाई करते हैं, करोड़ों का उनके पास टर्नओवर है। वहाँ तक पहुँचने में दोस्त समय लगता है, एकाएक नहीं हो पाता है। और ऐसे ही एक फार्मर के पास आज दोस्त मैं विजिट कर रहा हूँ। बिहार का सबसे बड़ा फार्म है, नाम है उन्नत गोट फार्म। तो इनके सफ़र के विषय में हर तरह की जानकारी आज की वीडियो में समाहित रहेगी, तो बने रहिएगा दोस्त इस वीडियो के अंत तक। तो चलिए शुरू करते हैं। सर स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पर आपका।
आपका और आपके जितने व्यूअर हैं सभी का मेरे फार्म पे बहुत बहुत स्वागत है सर।
तो सर बहुत सारे लोग आपके देख रहे हैं, आज की वीडियो को देख रहे हैं। मैंने इंट्रो में ही बताया कि भाई कि कुछ एक फार्म ही है जिनका करोड़ों का टर्नओवर होता है। शुरुआत आपकी भी जीरो से ही हुई होगी, कम से ही हुई हुई है। शुरुआत आपने बकरी पालन व्यवसाय में कब किया था और आज आपके फार्म में क्या पोजीशन है, क्या स्थिति है, वो बताइए हमारे भाइयों को।
अच्छा जी, मेरा फार्म जो शुरू हुआ था दस नवंबर 2015 में हम लोग खोले थे इसको सर।
2015 से है?
जी सर, 2015 में ओपन किए थे सर।
अच्छा अच्छा। और आज आपके फार्म में बकरियों की संख्या कितनी है?
400 प्लस होंगे, अबाउट सवा चार सौ के आसपास होंगे अभी करंट आज के डेट में।
और नस्ल कौन सी है सर?
स्पेशली हम लोग जो काम करते हैं इसमें बर्बरी पर ज़्यादा फोकस देते हैं।
बर्बरी के अलावा भी सर आपके पास और अलग अलग ब्रीड भी है।
कुछ पीस ब्लैक बंगाल होंगे, कुछ पीस बोर होंगे सर।
तो बर्बरी की संख्या कितनी है, बोर की संख्या कितनी है, ब्लैक बंगाल की संख्या कितनी है?
बर्बरी मेरे पास जो होगी अभी कंप्लीट साढ़े तीन सौ के आसपास होंगे।
जी जी।
बोर होंगी ती बोर होंगी अठारह पीस फीमेल है और उसके बच्चे होंगे बारह पीस।
जी जी। और बर्बरी के जो मदर गोट कितने हैं सर, उसमें मेमने काफ़ी नज़र आ रहे हैं आपके यहाँ, क्योंकि इससे पहले भी वीडियो आया था आपका, तो उसमें बहुत सारे कमेंट आए थे कि भाई बकरी तो आपने दिखा दिया और बच्चे का तो नामो निशान नहीं है। हालांकि मैंने इसमें वीडियो डाला था लेकिन पता नहीं वो लोग देख नहीं पाए। तो मेमने की संख्या कितनी है आपके यहाँ?
हमारे पास मेमना जो अभी होगा चौंसठ पीस होगा मेमना।
चौंसठ पीस।
चौंसठ पीस वैसा मेमना जो कि एक दिन दो दिन वाले से लेकर तीन महीने तक का, बाकी बड़ा तो है ही सर।
तो तो काफ़ी लंबा अनुभव शाहनवाज़ भाई आप रखते हैं। बिहार का सबसे बड़ा बकरी फार्म आपका है निस्संदेह, सारे लोग जानते हैं जो इस फील्ड में है या तो फिर फील्ड से संबंधित हैं। तो शुरुआत से अब तक का जो सफ़र रहा सर, क्या कुछ आपने किया है, थोड़ा सा अपना अपने अनुभव के बारे में हमें साझा कीजिए हमारे दर्शकों के बीच।
सर जी देखिए, स्पेशली ना पहले तो हम लोग मुर्गी पालन का काम करते थे, अब जैसा कि आपको ये मालूम होगा। मुर्गी पालन हम लोग शुरू में अर्लियर जो किया तो लगभग वो भी आठ नौ साल किए हम लोग। करने के बाद जब देखा कि मार्केटिंग में बहुत ज़्यादा समस्या आने लगी, हम लोग के हर साल पूंजी टूटती चली गई, तो हमने सोचा कि चलो क्यों नहीं दूसरा कोई बिजनेस शुरू किया जाए।
जी जी।
फिर हमने बकरी फार्म के बारे में सुना था कि बकरी पालन में भी अच्छा मुनाफा है, बकरी पालन भी किया जाए, तो हमने बकरी पालन की सोची। बकरी पालन हमने दस नवंबर दो हज़ार पंद्रह को ओपन किया, बाहर गया, बाहर से बकरियाँ लेकर आए, उस वक्त से हमने शुरू किया। पहले का फार्म भी आ, शायद पुराने व्यूअर अगर कोई होंगे तो उनको पहले वाला में मेरा फार्म दिखा होगा, करंट में जो स्थिति है वो भी दिखा होगा, फिर एक साल पुराना वीडियो देखेंगे वो भी देख।
मतलब यूँ समझिए कि हर दो साल पे मेरा कहीं ना कहीं से काम बढ़ता चला जा रहा है। यूँ समझिए कि ट्वेंटी फाइव परसेंट हर दो साल पे हम एक्सट्रीट करते हैं, उसमें बढ़ाते चले जा रहे हैं सर।
कि बकरी पालन जीविका का एक सर्वोत्तम साधन है और सही दिशा में अपनी फार्मिंग को लेकर जाएंगे तो निश्चित आपकी कमाई होने वाली ही अच्छी खासी होती है। आ, लेकिन आज बहुत सारे लोग मन में बैठा लेते हैं कि भाई हम बकरी पालन के व्यवसाय में आएंगे तो करोड़ों रुपया हमको कमाना है, लेकिन हम भी जानते हैं, आप भी जानते हैं और बहुत सारे लोग जो बुद्धिजीवी हैं वो भी जानते हैं भाई कि इसमें लंबा सफ़र तय करने करना पड़ेगा तब जाकर के ये स्थिति आएगी। तो कितने समय के बाद ये स्थिति आती है सर, वो बताइए हमारे भाइयों को।
देखिए, आप जो भी पूंजी अभी तक हम कैलकुलेट किया है, फर्स्ट ईयर तो आप कमाने की सोचें ना।
जी जी।
फर्स्ट ईयर में समझिए कि आप अपनी बकरी को बचा ले, पूंजी निकाल लें, यही गनीमत है।
अच्छा अच्छा।
पहले तो एक्सपीरियंस चाहिए, उसके बाद देखेंगे यूँ समझिए कि हर साल आपकी पूंजी लगभग डबल, यूँ समझिए कि एक बकरी तीस से पैंतीस हज़ार रुपया बरबरी कमा के देगी। बोर जो होगा वो एक साल में यूँ समझिए कि पचास से साठ हज़ार रुपया कमा के देता है। ब्लैक बंगाल जो है बीस से पच्चीस हज़ार रुपया, लगभग पंद्रह से बीस हज़ार रुपया कमा के देगी। यही कैलकुलेशन है सर।
यानी कि एक साल इंतज़ार करना पड़ेगा, कुछ नहीं होगा, मुंह बांध कर रखना पड़ेगा, पेशेंस रखना पड़ेगा, उसके बाद फिर जो भी आपकी पूंजी है हर साल डबल होते चला जाएगा।
लगभग लगभग कहा जा सकता है कि लगभग डबल के बराबर में होती चली जा रही है सर।
लेकिन बात करेंगे सर यहाँ पर बकरी की, जब तक अच्छी बकरी नहीं आएगी फार्मरों के पास, अच्छी बकरी का चयन या अच्छी बकरी से फार्मिंग की शुरुआत नहीं करेंगे तब तक ये आंकड़ा उनके पास नहीं पहुंचेगा। इस बात से आप भी अवगत हैं। तो बकरी का जो चुनाव होंगे वो किस तरह का होगा, क्या उसका पैमाना होना चाहिए, वो हमारे दर्शकों को बताइए।
हाँ देखिए, फार्मिंग जो होता है ना वो मेरे हिसाब से दो तरह का होता है। सबसे पहले मैं बता दूँ कि हमने आज तक ट्रेनिंग किया नहीं सर।
जी जी।
बहुत सारे लोग होते हैं जो ट्रेनिंग करके करते हैं, लेकिन फिर भी दो महीने, चार महीने, छः महीने में लास्ट में उनका फार्म क्लोज हो जाता है। अल्लाह बेहतर जाने क्यों क्लोज होता है, क्या क्या होता है, ये हमें नहीं मालूम, किसी पर कोई कमेंट नहीं करने का। हम आज तक ट्रेनिंग नहीं किया और हमारा फार्म अल्हम्दुलिल्लाह आप देख रहे हो कि 2015 से लेकर आज तक यहाँ तक का जो हमारा सफ़र है माशाअल्लाह बहुत अच्छा है, इसमें कहीं से नो डाउट।
एक शेड से आपने जो शुरुआत किया था वहाँ से मैं भी आपको जान रहा हूँ और आज आपके पास तीन तीन शेड है, तो मैं भी तो देख रहा हूँ ना।
जी।
और बहुत सारे फार्मरों को बंद या बहुत सारे ट्रेडिंग जो करने वाले उनको भी बंद होते भी देखा है, खुलते हुए भी देखा है, और आप यथास्थिति जहाँ पर है बढ़े ही हैं, घटे नहीं हैं।
देखिए, बकरी पालन सर धैर्य का चीज़ है। लोगों के पास धैर्य ही नहीं है। वो ये सोचते हैं कि आज हम पूंजी लगाए, दो महीने के बाद हमें अर्निंग शुरू हो जाए, लेकिन ऐसा नहीं है। बकरी जाएगी आपके यहाँ, आपके यहाँ गावन होगी, छः से सात महीने के बाद बच्चे बेचने योग्य होते हैं। लगभग मुकम्मल फर्स्ट टाइम आपको एक से सवा साल इंतज़ार करना है, लेकिन वो लोग एक से सवा साल इंतज़ार ही नहीं कर पाते। नहीं, सबसे बड़ा माइनस पॉइंट अपने साथ ये होता है।
तो बकरी पालन के सफलता में सर नस्ल का क्या महत्व है?
हाँ सर देखिए, हमें तो सबसे अच्छा अगर इंटरेस्ट है तो वो बरबरी में है सर। बरबरी से बेहतर कोई ब्रीड नहीं होती। पैसा जो हम इन्वेस्ट कर रहे हैं वो भी देखना है, बेनिफिट ऑफ मार्जिन है वो भी देखना है, हमारा जो इसके ऊपर इन्वेस्टमेंट हमने जो उस पर खर्च कर रहे हैं खिलाने के ऊपर, उसकी परवरिश के ऊपर, दवा के ऊपर, वो सब कुछ देखना जाए तो उसके हिसाब से बरबरी बहुत अच्छा कमा के देती है। कहीं ना कहीं से इससे अच्छा कमा के देती है बोर, लेकिन बोर महंगा इतना है कि सर हर आदमी इंसान अफोर्ड नहीं कर सकता, लेकिन बरबरी हर इंसान खरीद सकता है और हर इंसान इससे दो पैसा कमा सकता है सर।
तो खान पान का क्या आपका मैनेजमेंट है, प्रबंधन क्या है सर, वो हमारे भाइयों को बताइए, और क्या करना चाहिए कि कम खर्च में वो बकरी पालन कर सके?
हाँ देखिए, होता है क्या कि जो हर वीडियो में हमने ये देखा है कि लोग ये कहते हैं कि Shahnawaz Bhai आप अपनी बकरी को खिलाते क्या हैं जो आपकी बकरी इतनी चिकनी, हेल्दी और चमकती होती है।
चक्का चक्का है।
हम लोग अपनी बकरी को कुछ खास नहीं भाईजान देते। जाहिर सी बात है जिसके पास जितनी बकरियों की संख्या अधिक होती है कहीं ना कहीं से हमें फीडिंग कॉस्ट में बचाना है। हम बकरी के कहने का मतलब कि बकरी के ऊपर जो खर्च हो रही है उसमें हमें कटौती करनी है, बकरी भी हमारी अच्छी होनी चाहिए। हम लोग क्या करते हैं कि गर्मी जब आता है, एकदम सिंपल सा, गर्मी जब आती है तो भर पेट उसको हरा चारा, हरा चारा में हम लोग सुपर नेपियर का इस्तेमाल करते हैं और जनरेटर लगाते हैं भर पेट पूरा।
तो Shahnawaz भाई, इतनी सारी बकरी आपके पास है तो काफ़ी भूमि में आपने लगाया होगा।
साढ़े चार बीघा में हमने लगाया हुआ सर हरा चारा, साढ़े चार बीघा में कम्प्लीटली उस समय चल जाता है सूखा चारा, सॉरी हरा चारा चल जाता है।
साढ़े चार बीघा में।
और शाम के वक्त में जब हरा चारा खा लेती है तो हर प्रत्येक बकरियों को ढाई सौ ग्राम के हिसाब से हम लोग उसको दाना देते हैं। ये हो गया ढाई सौ ग्राम सुबह, ढाई सौ ग्राम शाम, मतलब जितनी भी बरबरी हैं उन सबको हम लोग आधा किलो पर डे दाना देते हैं। बट बोर जो है, बोर को हम लोग सिर्फ उसका डबल हरा चारा उस वक्त में उसको भरपेट मिलेगा, सुबह में आधा किलो दाना और शाम में आधा किलो दाना, उसके साइज़ के हिसाब से थोड़ा सा वेरी करता है। तीन सौ ग्राम से लेकर साढ़े सात सौ ग्राम तक हम लोग दाना देते हैं। ऑन एवरेज कहा जा सकता है कि पाँच सौ ग्राम उसको दाना हम लोग बोर को देते हैं एक टाइम में। डबल हो जाता है तो एक किलो के लगभग उसको हम लोग दाना देते हैं। जैसे ही बारिश आती है, बारिश में फिर हम लोग उसको थोड़ा सा चेंजिंग कर देते हैं। बारिश में क्या करते हैं कि दोपहर के बाद, जैसे अभी बारिश के मौसम चल रहा है, हम लोग दोपहर के वक्त में हरा चारा देंगे, सुबह में सूखा चारा देंगे, शाम में सूखा चारा देंगे। सूखा चारा में क्या करते हैं, गेहूँ का भूसा, चोकर, चने का छिलका, ऑन एवरेज क्या होता है उसको मिलाने का वो भी हम आपको बता देते हैं। साढ़े सात सौ ग्राम भूसा देते हैं, ढाई सौ ग्राम चोकर देते हैं, ढाई सौ ग्राम चना का देते हैं, छिलका देते हैं, पाँच ग्राम नमक देते हैं उसमें, पाँच ग्राम छोटा वाला चम्मच से। और हफ्ता में एक दिन हरमिंसा देते हैं, हरमिंसा जो हर लोग जानते हैं, पाँच ग्राम हरमिंसा देते हैं।
और खाना वाला थोड़ा सा।
और खाने वाला थोड़ा संडे का संडे हम लोग देते हैं, एक संडे का संडे वो भी पाँच ग्राम देते हैं। एग्रीमिन फॉर चिलेटेड पाउडर जाता है वो भी हम लोग पाँच ग्राम देते हैं।
तो कितना खर्च गिर जाता है प्रतिदिन एक बकरी पर आपका?
आ, अगर ऑन जब हरा चारा देते हैं तो उस समय तो हमारी जो कॉस्टिंग जाती है वो लगभग दस से बारह रुपये जाती है, लेकिन जब सूखा चारा पे आते हैं तो बीस से पच्चीस रुपये हमारी कॉस्टिंग चली जाती है सर।
तो लगभग आठ महीना आपका जो खर्च है बीस से पच्चीस रुपया होता होगा,
हाँ नहीं सर, छः छः महीने का दोनों ग्रेजुएशन चलता है सर।
यानी कि छः महीना आपका जो खर्च है दस से बारह रुपया और उसके बाद फिर पच्चीस से तीस, बीस से पच्चीस रुपया, यही खर्च गिरता है।
पच्चीस रुपये, हाँ बीस से पच्चीस रुपये बीच में। जी जी सर, जी सर।
तो सर इनकम एक बकरी से इतनी हो जाती है कि इतना खर्च कर रहे हैं?
हाँ सर, अगर इनकम की बात जो आपने कहा ठीक है, हमारे कहने से तो नहीं हो जाएगा ना। अगर कहीं ना कहीं से अगर फ़ायदा ना होता तो शायद जितना बड़ा फार्म ना होता, हम इतना इन्वेस्टमेंट ना किया होता सर।
तो एक बकरी को लेकर चलते हैं तो एक साल में सर कितना उस पर खर्च गिरेगा और कितना उससे मुनाफा होगा?
हाँ सर जी देखिए, अगर अच्छी बकरी लेते हैं बरबरी, बरबरी हमारे यहाँ आठ हज़ार से शुरू हो जाती है, लेकिन नॉर्मल में अच्छी बकरी अगर लेते हैं तो लगभग पंद्रह हज़ार रुपया मानते हैं, बराबर ना।
जी जी
छः महीने हमने दस रुपया दस रुपया पर डे का हिसाब से कॉस्टिंग अगर खर्च उसके दाना का हम लोग देखते हैं, अठारह रुपये के आसपास से मकई ऑन एवरेज रहता है, हम उसको दस रुपया मान लेते हैं।
अगर सीजन मिले तो सस्ता पड़ेगा।
आधा किलो का हम लोग पिसाई उसाई लेकर वेस्टेज वगैरह लेकर दस ग्यारह रुपया जाता है। अगर हम बारह रुपये भी लेते हैं तो बारह तिया छत्तीस, तीन सौ साठ रुपया, चालीस रुपया हम एक्स्ट्रा मांगते हैं उस पर दवा, चार सौ रुपये महीना हो गया, छः चौका चौबीस, चौबीस सौ रुपया छः महीने में हमने खर्च किया। उधर में अगर पच्चीस रुपये भी खर्च, पच्चीस या पचहत्तर, साढ़े सात सौ रुपया हमको आठ सौ रुपया मान रहा है, तो आठ सौ रुपये के हिसाब से आप सॉरी पच्चीस या पचहत्तर, आठ सौ रुपया खर्च हो गया।
तो आठ छक अड़तालीस, उधर लगभग पाँच हज़ार रुपये उधर में खर्च किए और तीन हज़ार रुपये, पाँच तीन आठ हज़ार रुपये हमने खर्च किए एक बकरी पर एक साल में।
जी जी।
हमारी बकरी जो है वो पंद्रह हज़ार की हो गई, पंद्रह आठ तेईस हज़ार रुपया हो गए।
जी जी जी।
एक साल में बारह से तेरह महीने में दो बार बकरी बच्चा देती है, दो दिन चार बच्चे ऑन एवरेज आ जाते हैं।
हम्म हम्म
चार महीने अगर सात से आठ महीने का बच्चा बेचते किस्मत भी उठ जाएगा सर जी, लगभग आठ हज़ार आठ हज़ार नौ हज़ार में तो बिक ही जाता है इसमें।
यानी कि आठ सौ के बत्तीस हज़ार।
आठ चौका बत्तीस हज़ार में हमने जो बकरी अपनी लगाई थी लगभग हमारी पूंजी डबल हुई या नहीं हुई?
बिल्कुल हुई है।
डबल प्लस हो गई, लेकिन फिर भी हम डबल ही मान के चलते हैं।
जी जी।
अल्हम्दुलिल्लाह हमें बेचने की सलाहियत है कि किस बकरी को किस हिसाब से बेचना है, किसको मटन वाले से बेच देना है, किसको ब्रीडिंग के पर्पज़ से बेचना है, किसको फार्म वाले से बेचना है, उसमें कहीं ना कहीं मार्जिन हम लोग का और एक्स्ट्रा बढ़ जाता है।
बहुत सारे किसान भाई आपको इस वीडियो के माध्यम से देख रहे हैं, अगर वो फार्मिंग की अब शुरुआत करना चाहे तो एवरेज एक दस प्लस वन कहा जाता है, बेस्ट एक फिगर होता है कि दस प्लस वन, दस बकरी और एक ब्रीडर।
जी जी जी।
तो बकरी की उम्र क्या होनी चाहिए उस समय, ब्रीडर की उम्र क्या होनी चाहिए और कितना लागत उसमें आएगा उनको?
ये होता है क्या कि पूंजी के भी अभाव, बहुत सारे लोग का अपना अपना एक सोच होता है। मेरे हिसाब से अगर दस बकरी शुरू करते हैं, अगर छोटे किसान हैं, कम पूंजी लगा करना चाहते हैं, पाँच पटिया कर लें और पाँच बड़ी बकरी। बड़ी बकरी वैसी होनी चाहिए जो एक बार बच्चा दे चुकी, दूसरी तीसरी बार वाली हो जाए, पाँच बकरी हो जाए, पाँच और पटिया हो जाए, तो उसका एक ब्रीडर लगभग डेढ़ लाख में उनका सब कुछ हो जाएगा। दस बकरी प्लस एक ब्रीडर सर।
दस प्लस वन में उनको बकरी खरीदने में डेढ़ लाख।
जी
अगर उनके पास अपना खुद का मकान हो जहाँ पर कोई काम नहीं कर रहे हो, बिल्कुल बेकार पड़ा, तो वहाँ भी अपनी फार्मिंग की शुरुआत कर सकते हैं।
एकदम एकदम कहीं भी किसी भी तरह का उनके गांव देहात में दलान बथान कुछ भी हो या एक्स्ट्रा कोई भी कमरा वगैरह हो, वहाँ पर डाल सके, शुरू कर सकते हैं।
भोजन प्रबंधन में यानी कि खाने की व्यवस्था करने में एक साल तक तो आपने बताया सर कुछ नहीं करना होगा, सिर्फ इसको खिलाना होगा, तो कितना खर्च गिर जाएगा सर एक साल में?
अगर गांव देहात से बिलोंग करते हैं हम तो यही कहेंगे कि हरा चारा पे अपने बकरी को रखें, सबसे बेहतर है सर।
जी जी
उसमें क्या होता है कि एक साल इंतज़ार करना, एक साल मेहनत करना, तो एक साल हम मेहनत कर सकते हैं, हमारी मेहनत एक मजदूरी जा सकती है सिर्फ, लेकिन पॉकेट का लोड और प्लस मेहनत दोनों जाता है तो वो थोड़ा सा भारी पड़ जाता है।
जी।
अगर हरा चारा हमारे पास एक पूरा साल मुहैया अगर हो सकता है तो पूरा साल हरा चारा पर दीजिए तो ये समझिए कि फीडिंग कॉस्ट हमारी नौ के बराबर आएगी, डेढ़ से दो हज़ार बकरी हमारी पल जाएगी।
सालाना डेढ़ से दो हज़ार।
हाँ दो हज़ार अगर हरा चारा भरपूर होता है तो, मैंने पूरी साल अगर हरा चारा कर लेता है, अगर पूरा साल हरा चारा नहीं है तो ऑन एवरेज पाँच से छः हज़ार रुपये जाएगा सर।
बिल्कुल, अगर मैनेज कर सकते हैं तो बहुवर्षीय चारा भी आज मार्केट में है, सुपर नेपियर हो या स्मार्ट नेपियर हो, ज्वाइंट नेपियर हो, रेड नेपियर, बहुत सारे हैं। और मौसमी चारा जैसे कि आपका मसूरिया ढट्ठा होता है, चूँकि हम लोग अपनी भाषा में बात कर रहे हैं, आपका ये बरसीम हो जाता है ठंडी के मौसम में, या तो फिर रिचिका हो जाता है, तो बहुत बहुत सारे घास है।
ढेर सारा तरह घास, कोई भी घास लगा सकते हैं, नली घास है, ईयरली घास है, जो एक बार जैसे सुपर पे एक बार बो दीजिए तो पाँच सौ चलता रहता है।
तो मान के चलिए दस रुपया प्रति बकरी खर्च हो सकता है,
हाँ जी हाँ जी। अगर दस दस से पंद्रह रुपये के बीच में अगर प्रति बकरी आप खर्च करते हैं तो हमारी बकरी की तरह आपकी बकरी चमकती होगी सर।
तो डेढ़ लाख रुपया, और लगभग उसमें हर चारा प्रबंधन में यानी कि भोजन के प्रबंधन में मान के चलिए पच्चीस से तीस हज़ार या चालीस हज़ार रुपया, पचास हज़ार, यानी कि दो लाख रुपया।
पचास रुपये सफिशिएंट हो गया सर। जी।
और बाई the way उनके पास अगर शेड नहीं हो तो बीस से पच्चीस हज़ार में एक से छोटा सा सेट बना ले।
हाँ छोटा सा सेट सस्ता सेट में तो सेट कमा के नहीं देती है।
जी जी जी।
जो अगर झोपड़ी होगा वो भी उतनी ही कमा के दे जो ताजमहल कमा के देगी, इसलिए बेहतर होगा कि सस्ता सेट।
यानी यानी कि सवा दो लाख रुपये सवा दो लाख रुपया में उनका बकरी पालन का व्यवसाय शुरू हो सकता है, दो लाख में शुरू हो सकता है।
हाँ, दो लाख में सर शुरू हो जाएगा, उसमें दो लाख में शुरू हो जाएगा, दस बकरी और एक बकरा सर।
तो दो एक साल के बाद लगभग वो डबल हो सकता है उनका,
हमने करके बता दिया, लगभग आप चार लाख के आसपास की पूंजी हो ज़रूर हो जाएगी सर आपकी, एकदम एकदम सर।
बिल्कुल हो जाएगी। तो इस बीच में सर ऐसा भी तो करना होता है सर कि बकरी सुरक्षित रहे, बकरी भी बीमार भी पड़ सकती है, तो इस समय क्या कुछ उनको करना पड़ेगा सर वो बता दीजिए।
देखिए, सही समय पे डिवॉर्मिंग होनी चाहिए, सही समय पर वैक्सीन होना चाहिए, वक्त पे उन्हें भोजन मिलना चाहिए। अगर बकरियाँ हमारी कोई तकलीफ़ में मतलब बीमार है तो उनको सही दवा मिलनी चाहिए सर।
यानी कि डिवार्मिंग और वैक्सीनेशन सही समय पर हो जाए तो न के बराबर बीमारी बकरी में आएगी।
अल्हम्दुलिल्लाह हमारे यहाँ अपनी इतनी सारी बकरियाँ देख रहे हैं, लेकिन कहीं पर किसी बकरी को आप सुस्त नहीं देखेंगे।
जी जी।
कारण ये है कि हम लोग सारी वैक्सीन करते हैं, जो डिवॉर्मिंग का तरीका है उस हिसाब से हम लोग डिवॉर्मिंग करते हैं। और खाने में सबसे बड़ी बात क्या होती है, बहुत सारे लोग क्या होते हैं कि देहाती बकरी पाल लेते हैं। ज़्यादातर आपको फार्म दिखेगा देहाती बकरी दो महीने चार महीने छः महीने में जाकर वो क्लोज कर देते हैं, बहुत खींचे तो साल भर खींचे उसके बाद बंद हो गया उनका फार्म। माइनस पॉइंट क्या होता है, वो अपनी फीडिंग कॉस्ट उनकी इतनी अधिक तो नहीं होती है। फीडिंग कॉस्ट में क्या होता है, वो इतना हाथ खींच लेते हैं उनकी बकरियाँ टूट जाती है, कमज़ोर हो जाती है। कमज़ोर होने के कारण बकरियाँ बीमार पड़ती है और लास्टली चिका कर लेकर जाता है हज़ार रुपये में।
हाँ, इस पर बात समझ में आ रहा है कि ठीक है, आपके दिए गए, आपके बताए गए रास्ते पर हमारे किसान भाई अगर चलेंगे, उनके यहाँ उत्पादन शुरू हो गया है, तो बहुत सारे कमेंट आते हैं कि भाई सब कुछ तो आप पूछते हो, इसी इसी टोन में बात करता है या कमेंट करता है लोग कि सब कुछ तो आप पूछते हो लेकिन बेचने के बारे में पूछबे नहीं करते हुए कैसे वो माल बेचेगा लोग,
जी हाँ सर जी, देखिए बेचने के लिए अपनी थोड़ा सा विवेक बुद्धि अगर दुकान लगाएं तो ज़ाहिर सी बात है थोड़ी सी विवेक बुद्धि तो लगानी पड़ेगी ना। हम भी आज अपना विवेक बुद्धि लगा ही कर बेच रहे हैं ना। किस जानवर को कब बेचना है और कैसे बेचना है, किन से बेचना है जिससे हमको मुनाफा ज़्यादा से ज़्यादा होगा। मटन वाले से कौन सा बेचना है, जैसे स्पेशली जो हम लोग काम करते हैं फार्मिंग में, बकरी पालन में देखा है तो हम लोग मटन के पर्पज़ से तैयार करते हैं। अगर साल में आपके पास पचास बच्चे आते हैं तो जाहिर सी बात है पच्चीस बच्चे वैसे आएंगे जो टॉप क्वालिटी ए ग्रेड के बच्चे आते हैं।
उसको ब्रीडर बना लीजिए।
एक ए ग्रेड में से आप टेन परसेंट को ब्रीडर बना लीजिए, देखिए कि उसमें भी एक प्लस है तो उसको ब्रीडर बना लीजिए। ट्वेंटी बच्चा बच गया उसको कुर्बानी के पर्पज़ से तैयार कर लेंगे। बाकी रेस्ट जो हमारे पास बी क्वालिटी के बच जाता उसको मटन वाले से बेच देंगे, जो कि हमारा खर्च निकल गया और बेनिफिट जो था हम उसको नेक्स्ट ईयर के लिए उसको अपने कुर्बानी के पर्पज़ से तैयार करने के लिए बेच दिए। जो ब्रीडर में बिकेगा वो दुगुना रेट में देखा जाता है। तो थोड़ा सा विवेक बुद्धि लगाने का और क्या सर।
Shahnawaz Bhai बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत अच्छी और ठोस जानकारी आपने हमारे किसान भाइयों को दिया।
जी सर, आपका भी बहुत बहुत स्वागत है और धन्यवाद जो आप हमारे फार्म पे आए सर और व्यूअर को सब कुछ दिखाएं सर।
तो दोस्तों आपने सुना शाहनवाज़ भाई की सारी बातों को सुना है और चूँकि काफ़ी अनुभव रखते हैं और बिल्कुल ही कट टू कट बात इन्होंने बताया है कि कैसे आप इसमें सफल हो सकते हैं और जीरो से हीरो कैसे बनाया जा सकता है। आज भले इनका करोड़ों का टर्नओवर है तो एक दिन का ये खेल नहीं है भाई मेरे, लंबा समय इनको लगा है, 2015 से इस फील्ड में ये हैं। तो अगर इस तरह से संयम से इतना पेशेंस अगर आपके पास है तो आप भी इनके कैटेगरी में या इनके लेवल पर आप आ सकते हैं, इसमें कोई संदेह नहीं है। तो आज की जानकारी दोस्त कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताइएगा। इस तरह का और भी अपडेट जारी रहेंगे तो बने रहिएगा Grow My India YouTube channel के साथ। तब तक ख्याल रखिए अपना, धन्यवाद।